पशुपालक भाइयों राधे राधे। आपको बता दूं, आपको आप दुधारू भैंस, ज़्यादा दूध देने वाली भैंस हम कैसे खरीदेंगे, ज़्यादा दूध देने वाले भैंस की पहचान क्या है और dudharu bhains ki pahchan क्या है। तो आज पार्ट टू आपके लिए बना रहा हूँ। आपको निवेदन है कि आप इस वीडियो शुरू से लास्ट तक जरूर देखें। आप कभी भी जब भैंस खरीदते हो आप कभी भी नहीं फंसोगे। कहीं से भी अगर आप मंडी से भी भैंस खरीदो तो भी आप नहीं फंसोगे, अगर आप किसी दलाल से अगर भैंस खरीद रहे हो तो भी आप नहीं फंसोगे, या आप किसी किसान से भैंस खरीद रहे हो तो भी आप नहीं फंसोगे। तो उसका मैं आपको फॉर्मूला बताने वाला हूँ, आप दुधारू भैंस का चयन कैसे कर सकते हैं, यानी पहचान कैसे कर सकते हैं। सबसे बड़ी बात आती है पशुपालक भाइयों, सबसे मैं पहले नंबर पर लेना चाहूँगा पशु की आंखें। आप जब भी दुधारू भैंस खरीदो आप उसकी आंखें पे जाओ, उनकी जो पशु की आंख होते हैं, आपको मैं इमेज देख जरा बताना चाहता हूँ, आप अपना फोटो देख सकते हो स्क्रीन पे। उसके आंख में कभी भी कांची नहीं होना चाहिए, साथ साथ उसके आंख में सुरमा लगा हुआ नहीं होना चाहिए, सुरमा भी लगा हुआ नहीं होना चाहिए, उसके आंख एकदम बिल्कुल क्लीन होनी चाहिए। आपके पशु हंड्रेड परसेंट सही हो सकती है वहाँ पे। अब बात करते हैं उसके जो मुंह होते हैं, जब वो पागुर करती है, एक मिनट वो कितना पागुर कर रही है, चालीस बार से ऊपर पागुर कर रही है नहीं कर रही, यानी कि जो उसकी पाज जो करती है, अब जैसे हम लोग बोलते हैं पाज करना बोलते हैं, कोई बोलता है पागुर करना बोलता है, जो मुंह हिलाती है, एक मिनट में वो कितनी बार मुंह हिला रही है, चालीस बार से ऊपर उनकी जा रही है, काउंटिंग अगर करो चालीस से अगर वो ऊपर जा रही है तो सही है जी, वो भैंस स्वस्थ है। वो चालीस बार से अगर ऊपर पागुर कर रही है तो बिल्कुल सही है। उसके नाक पे पसीना टाइप का पानी अगर आ रहा है तो बहुत बढ़िया बात है, वो बिल्कुल साइन कर रही है। नाक से उसका कभी भी नेटा वेटा जो होता है नाक से निकलना, वो सब चीज़ नहीं होना चाहिए, पशु स्वस्थ होना चाहिए। अब हम वहाँ जब सर से सर से थोड़ी सी दूर हम जाते हैं, आते हैं गर्दन के पास। गर्दन कितनी भी लंबी हो कोई दिक्कत नहीं पशुपालक भाइयों, लेकिन चमड़ी बिल्कुल पतली होनी चाहिए। मैं आपको बता दूं, चमड़ी पतली इसलिए मैंने बोला, आप देखते हो मोटी जो भैंस होती हैं, आप उसको चमड़ी देखते हो, एक तो जब उसको खींचोगे ऐसे चमड़ी जब आप खींचोगे तो चमड़ी जल्दी खींचता नहीं है। जो पतली चमड़ी की होती है आप उसको जब खींचोगे तो जितना खींचोगे उतना बढ़ेगा, दो तीन इंची आपको चमड़ी ऐसे खींचोगे तो बढ़ जाता है। तो वो दुधारू भैंस होती है पशुपालक भाइयों। पशु हर हमेशा भैंस जो होती है, दुधारू भैंस होती है, वो हर हमेशा अपने शरीर पर मक्खी को जल्दी बैठने नहीं देती है। एक चीज़ आप हमेशा नोटिस करना पशुपालक भाइयों, dudharu bhains कभी भी अपना सर और नीचे नहीं रखेगी। इस चीज़ को आप ध्यान रखें कि आप देख लें जब भी भैंस खरीदने जाएं उसका सर नीचे नहीं होना चाहिए, भैंस मायूस टाइप का नहीं होना चाहिए, दुखी जैसा भैंस नहीं होना चाहिए, हमें वो भैंस नहीं खरीदना चाहिए पशुपालक भाइयों। और पशुपालक मैं आपको बताना चाहता हूँ, आप जो थन, उसकी जो थन सबसे बड़ी चीज़ आती है थन, जिसको आप लोग गादी बोलते हो, लेवटी बोलते हो, थन में जो एक चीज़ आप देखते हो नोटिस करना पशुपालक भाइयों, थन जो होता है आप जैसे इसको थन ऐसे पकड़ोगे, यहाँ से एक इंच कम से कम निकला होना चाहिए। जब आप दूध का धार उसका निकालोगे पशुपालक भाइयों, मुठिया थन का, तो उसके दूध को कभी फुहारे की तरफ देखते हो, फुहारे ऐसा पानी ना फेंके, जैसे हम स्प्रे करते हैं खेत में देखते हो फुहारे ऐसा पानी फेंकता है, वो दूध नहीं आना चाहिए। सीधा दूध का धार सीधा बाल्टी में आना चाहिए या फिर सीधा आप जमीन पर दूध गिरा के देख सकते हो। तो ये चीज़ है। साथ साथ पशुपालक मैं आपको सजेस्ट करूंगा जो उनकी मिल्क जो नसें होती है, भेन होती है, वो जितनी लंबी मात्रा में होगी, जितना टेढ़ा टेढ़ा सांप के आकार का टेढ़ा टेढ़ा होगा, तो आप समझ जाना उतनी दुधारू भैंस हमारी होती है पशुपालक भाइयों। पशुपालक भाइयों, अगर हम पीछे से जब भैंस को हम देखते हैं वो तीन कोण आकार का होता है, तीन कोण आकार का होता है भैंस पशुपालक भाइयों। और मैं आपको जो, जो भैंस तीन कोण आकार का होता है वो भैंस अधिकांश दूध वाली होती है पशुपालक भाइयों। एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो उनकी आप देखते होगे, जो उनका मूत्र जो होता है, आप उनके मूत्र को चेक करना, वो जैसे वो पेशाब करती है भैंस, उनकी पेशाब में देखना कभी बदबू नहीं आना चाहिए। वो अगर गोबर कर रही है तो गोबर में बदबू नहीं आना चाहिए, गोबर में जो अनाज का अंश नहीं होना चाहिए, गोबर में दाना नहीं आना चाहिए, गोबर में जो हम लोग फीडिंग करवा रहे हैं, जो भूसा दे रहे हैं वो भूसा नहीं आना चाहिए। आना भी चाहिए तो कम मात्रा में आ सकता है, ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकिन ज़्यादा मात्रा में नहीं आना चाहिए पशुपालक भाई। उसके गोबर ढीला है नहीं, आप उस चीज़ को नोटिस कर लेना। पेशाब से, लेकिन सबसे बड़ी बात है आप देखना कि पेशाब में उसकी बदबू नहीं आना चाहिए पशुपालक भाई। अगर पेशाब में बदबू आ रहा है तो समझ जाना कि पशु का जो जर है, यानी कि जो पशु ने बच्चा दिया था वो जर अभी भी अंदर में उसको प्रॉब्लम हो रहा है, ठीक, इसलिए उसके पेशाब में बदबू आ रहा है पशुपालक भाइयों। इस चीज़ को आप जरूर नोटिस करना पशुपालक भाइयों। देखिए पशुपालक भाई, मैं आपको और बताना चाहूँ, जैसे आप जब हम अडर देखते हैं, कहीं से भी हम जब खूंटे पे भैंस को खरीद के लाते हैं, कोई भी हमारे रिश्तेदार आते हैं, दोस्त आते हैं, तो सबसे पहले नोटिस करते हैं भाई भैंस के अडर यानी कि थन लेवटी गादी कैसी है। तो थन लेवटी गादी हम लोग इसलिए देखते हैं पशुपालक भाइयों, क्योंकि देखिए कोई भी भैंस को अगर आप देखते हो पीछे से तीन कोने आकार का होता है, सबसे बड़ी चीज़ आती है थन, थन में इसका दूध कितना आ रहा है। अगर आप एक किसान से भैंस खरीदो तो किसान आपको सच्चाई बात बताएगा, हाँ जी मेरी भैंस दस किलो दूध दे रही है, सुबह शाम मिला के पाँच किलो सुबह शाम में पाँच किलो भैंस मेरी दूध दे रही है। आप उसका दूध निकाल के दूध काट के देख सकते हो और आपको पता चल जाएगा भैंस दुधारू भैंस है कि नहीं है पशुपालक भाइयों। और मैं आपको बताना चाहता हूँ पशुपालक थन में कभी भी मुहासे नहीं होने चाहिए, ठीक, मासा भी नहीं होना चाहिए और थन में कोई तरह का साइड इफेक्ट नहीं होना चाहिए। थन जो होते हैं उनके आप देखते हो थन, थन में जख्म वगैरह नहीं होना चाहिए पशुपालक भाइयों। इस चीज़ को आप जरूर नोटिस करना, क्योंकि किसान से कितना भैंस को लगाव है वो आपको भैंस खुद बता देगी। इसलिए मैं आपको बोलता हूँ जब भी आप भैंस खरीदना पशुपालक भाइयों, सेकंड लैक्टेशन और थर्ड लैक्टेशन यानी सेकंड ब्यांत और तीसरी ब्यांत की भैंस खरीदना। फर्स्ट ब्यांत के अगर आप भैंस खरीद रहे हो उसका डिटेल्स आपके पशुपालक के पास होना चाहिए, उसकी माँ ने कितना दूध दिया था, वो किस सीमेन का ब्रीड है, यानी कि किस नस्ल की वो भैंस है, वो दुधारू भैंस है कि नहीं, आपको यहाँ पे देखना हो। लेकिन जो सेकंड लैक्टेशन है, सेकंड ब्यांत में होगी पशुपालक भाइयों, वो आपको हंड्रेड परसेंट बता देगा कि ये दूध पहले ब्यांत में कितना देता, दूसरी ब्यांत में इसने कितना देता और कितने दिन बाद इसने सीमेन रखा है, यानी कितने दिन बाद इसने गाभिन हुई है।
ठीक पशुपालक, ये चीज़ आपको नोटिस वहाँ पे मिल जाएगा। साथ साथ पशुपालक देखिए, आप अगर डेयरी फार्म स्टार्ट करना चाहते हो बहुत बेहतरीन तरीके से आप स्टार्ट कर सकते हैं। मैं आपको सजेस्ट करूँगा पशु दुधारू भैंस जब भी आप खरीदें, जो मैं आपको फॉर्मूला बता रहा हूँ, स्किन किसी भी नस्ल के आप भैंस खरीदो, मुर्रा हो, जाफराबादी हो, या एनीबडी किसी भी नस्ल के आप भैंस खरीदो या नीली रावी हो, सबसे बड़ी चीज़ है पशुपालक है उसके जो तीन कोने आकार का भैंस होना चाहिए, उनकी गर्दन थोड़ी छोटी हो लंबी चलेगा कोई दिक्कत नहीं, लेकिन उसके स्किन और अडर ये दो चीज़ पे आप ध्यान रखना। साथ साथ पशुपालक देखिए उसका दिन में दूध जो आप सुबह शाम दूध जरूर निकालना। दलाल लोग क्या करते हैं पशुपालन में आपको स्पष्ट रूप से बताना चाहता हूँ, दलाल लोग क्या करते हैं कि आप वहां से भैंस खरीदने जाओगे, वो क्या करते हैं, ऑक्सीटॉक्सिन नाम का एक आता है, ऑक्सीटॉक्सिन एक वैक्सीन आता है, मैं आपको बता दूँ, आ, उसको वैक्सीनेशन कर देते हैं। और वैक्सीनेशन करने के बाद क्या होता है, न्यूरो न्यूरोटॉक्सिन, उसके एक जो न्यूरोटॉक्सिन बोलो, एक जो तत्व होता है, जो जेल होता है, सीधा वो क्या करता है, अडर पे जाता है। अडर पे जाने के बाद क्या होता है, उसकी पूरी साइज बढ़ जाती है, दूध की साइज थन बढ़ जाती है। वो क्या बोलते हैं, भाई हमारी भैंस इतना दूध देगी गारंटी है। तो आप वहाँ पे इस चीज़ को बिल्कुल इग्नोर करें। दलाल से अगर आप उसी तरह भैंस खरीदें जो दलाल जेन्युइन दलाल हो, जो दलाल आपको सही सटीक जानकारी दे, आप उसी दलाल से भैंस खरीदें। ऐसा नहीं है कि किसी दलाल से अगर आप भैंस खरीदने जा रहे हो, वो क्या करता है वैक्सीन मार के और उसको क्या करता है अडर बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है, या फिर एक सांझ का वो दूध निकालना, दूध छोड़ देगा, दूसरे सांझ का वो दूध निकालेगा, उससे क्या होता है अडर बढ़ जाता है। पशु को थनेला नहीं होना चाहिए पशुपालक भाई को। पशु को आप चला के देखें कि पशु लंगड़ा के तो नहीं चल रही है, पशु के चारों पैर पे आप ध्यान देना, कहीं पशु के चारों पैर में कहीं कुछ जख्म तो नहीं है, खुरपाक की बीमारी तो नहीं है, उसके मुंह को चेक करना, कहीं मुंह में कोई फोड़ा वगैरह तो नहीं है, पागुर चेक करो आप पशुपालक भाइयों। अब बात करते हैं पशुपालक भाई, देखिए उसकी पूंछ, जो उनकी पूंछ होती है पशु का, पशु का जो पूंछ होता है आप देखना आगे से मोटी होती है और नीचे जाके बिल्कुल पतली, जैसे आप स्क्रीन पर देख रहे हो पशुपालक भाइयों। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा पशुपालक, आप जितना भी जितनी पूंछ लंबी होगी पशुपालक उतनी अच्छी वो भैंस होती है। आप पूंछ में गांठ मारोगे रस्सी की तरह तो गांठ लग जाता है, तो समझ जाना पशुपालक भैंस हमारी दुधारू भैंस है। तो पशुपालक मैं एक, एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ, आप जब भी भैंस कहीं से भी खरीदो भैंस, लेकिन एक चीज़ मैं आपको यही चीज़ समझाना चाहता हूँ, चाहे मुर्रा नस्ल की हो, चाहे एनीबडी, आप किसी भी नस्ल की भैंस ले लो, जाफराबादी ले लो, या फिर आप मान लो नीली रावी ले लो, या बख्तर भासी ले लो भैंस, या आप किसी भैंस को ले लो, तो ये भैंस जो होती है पशुपालक, आप इसमें से नस्ल को आपको चूज करना होता है। क्रॉस ब्रीड भी भैंस आती है, आपको बता दूं, कोई भैंस रियल ब्रीड की आती है, कोई भैंस यानी मान लो डबल भैंस से क्रॉस किया जाता है पशुपालक, इस सब चीज़ को नोटिस करना जरूरी है पशुपालक भाइयों। किसान से कितना लगाव है उसको, या आप जब बच्चे को खोलते हो दूध बच्चा उसको पीने देता है या नहीं देता है, आप ये चीज़ भी नोटिस करना है, क्योंकि बहुत सारे दलाल लोग क्या करते हैं, इस भैंस का बच्चा उस भैंस में, उस भैंस का बच्चा इस भैंस में कर देते हैं, जिस वजह से हम भैंस को ठग जाते हैं, यानी हमारे साथ ठग पचीसी हो जाता है पशुपालक भाइयों। तो दुधारू भैंस का कुल मिला के जो फॉर्मूला है पशुपालक, आप अगर नस्ल के ऊपर काम कर रहे हो, आप वहाँ से अच्छी ब्रीड का नस्ल खुद से तैयार कर सकते हो।
आप अगर चाहते हो कि मैं दुधारू भैंस को अच्छे तरीके से खुद से प्रिपेयर, खुद से जांच परख के लूँ, तो ये जो मैंने आपको साथ तरीका शेयर किया पशुपालक भाइयों, स्किन को देखना, उसका तीन कोना आकार देखना, आर्डर देखना, पूंछ को चेक करना, उसके मुंह को चेक करना, पागुर चेक करना, यानी कि जो कितनी पाज कर रही है, दूध की नसों की बहन को देखना, अडर का साइज देखना, चार उंगली का गैप, एक थन मान लो ऐसे थन है, चार उंगली का गैप है या नहीं है, आगे की कुछ छोटी हो थन चलेगा लेकिन पीछे का थन मुठिया थन होना चाहिए, आगे का थोड़ा थन छोटा चल सकता है, थोड़ा उसके धार को चेक करना है। आप इस तरीके से पशुपालक भैंस को आप अच्छी सही और सटीक जानकारी ले सकते हो और खुद से एक अच्छा भैंस खरीद सकते हो और अपने घर पे ला सकते हो पशुपालक भाइयों, और इससे आप अच्छा इनकम जनरेट कर सकते हो। देखिए पशुपालक में बात होती है कि आप जब भी भैंस खरीदने मंडी में जाते हो, आपको कोई भी दलाल क्या करता है, मूर्ख बनाता है, बोलता है भैया जी ये भैंस इस नस्ल की है, उस भैंस इस नस्ल की है। और मैं आपको बता दूं मुर्रा नस्ल की जो भैंस होती है उनकी जो सींगें होती है आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हो, ये बिल्कुल छोटी सींग होती है, पाँच के सिक्के के आकार का सींग मुड़ा हुआ होता है, बिल्कुल अच्छा होता है। यानी कि मुर्रा भैंस पाँच दो से तीन इंच उनकी पूंछें होती हैं, वो सिर्फ वाइट होती है। बाकी जो भी उनकी आप जेट ब्लैक भैंस देख लो, मुर्रा भैंस, वो भी प्योर ब्रीड की होती है पशुपालक भाइयों। तो मैं आपको बता दूं कभी भी आप भैंस खरीदो, कहीं से भी खरीदो, ये पाँच छः गुण मैंने आपको बताया सब भैंस में पाया जाता है, आप उस तरीके से भैंस खरीद सकते हो पशुपालक भाई। तो पशुपालक प्लीज़ कमेंट से बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। चैनल पहली बार आप पशुपालक प्यार से लाइक कर दें, चैनल पर सब्सक्राइब जरूर कर लें। पशुपालक भाइयों आप इतना सारा प्यार सपोर्ट कर रहे हो, मैं आपको दिल से धन्यवाद करता हूँ। आप इस तरह सपोर्ट प्यार बनाए रखें। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, आज के इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।